नमस्कार, बिहार पे चर्चा अभिषेक तिवारी जी के साथ। और आज की चर्चा जो है वो बहुत महत्वपूर्ण चर्चा है भाई। छह चरण हो चुके हैं चुनावों के और अंतिम चरण का मतदान बाकी है जिस समय हम ये बात कर रहे हैं। बिहार में अंतिम चरण में आठ सीटें चुनाव में जा रही हैं। इनके नाम हैं नालंदा, पटना साहिब, पाटलिपुत्र, आरा, बक्सर, सासाराम, काराकाट और जहानाबाद। बड़ी बवाली सीटें हैं ये। भले ही इनमें एक दो को छोड़कर बड़े बड़े नाम मैदान में नहीं है, लेकिन चुनाव बहुत कांटे का हो रहा है यहाँ पर। तो अभिषेक जी, शुरुआत यहीं से करते हैं। आपने तो बड़ी फील्ड बहुत बढ़िया रिपोर्टिंग भी की, मैंने देखा आपके वीडियो सोशल मीडिया पर बड़े वायरल हुए, और आपका जो माइक पकड़ने का अंदाज है वो मुझे बड़ा पसंद आता है। वो जैसे वो छुरी लेके निकलते हैं ना हाथ में, उस अंदाज में जो है <laughs> आप माइक लेके निकलते हो। बड़ी अच्छी रिपोर्टिंग, और खासतौर से आपके जो रिपोर्टिंग है, मुझे एक चीज बहुत अच्छी लगती है, जब आप अपनी जो बिहार की जो अपनी लैंग्वेज है उसमें लोकल लैंग्वेज में जब आप लोगों से बात करते हो, कनेक्ट बढ़िया होता है इससे और मजा भी आता है। इसमें कुछ नकलीपन नहीं रहता, बहुत ओरिजिनलिटी होती है इसमें। तो बधाई आपको इतनी अच्छी कवरेज के लिए, और आशा करते हैं कि आप आने वाले समय में इसी तरीके से आगे बढ़ते रहेंगे और नई नई चीजें अपने चैनल पर लाते रहेंगे।
जी जी सर।
तो पहले तो थोड़ा सा बात ये बताइए कि अभी जो बाकी 32 सीट्स पर जहां चुनाव हो चुका है, अभी मैं फिलहाल ये जानना चाहूंगा, मोटा मोटा पांच मिनट में हम ये डिस्कस करेंगे, क्या सीन बन के नजर आ रहा है बिहार का?
जी। दो तरह से इसको देखा जा सकता है। कुछ गलत टिकट वितरण जो कि एनडीए की तरफ से हुए, कुछ गलत टिकट वितरण बीजेपी की तरफ से भी हुए। लेकिन बीजेपी का क्या है कि वो माइक्रो मैनेजमेंट बहुत अच्छा करती है। ठीक है, गलत वितरण हो गया, लेकिन हो गया सो हो गया, अब संभालो। तो जो छोटे क्षेत्रीय दल के जो छोटे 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 नेता उनको भी पकड़ती है, अपने बड़े नेता उतार देती है। और सात चरण में चुनाव होने का फायदा ये हुआ बीजेपी को कि जिन चरणों में चुनाव पहले बीत गए उन नेताओं को भी उतार दिया उस कास्ट समीकरण को इक्वलाइज करने के लिए। पहली चीज आपने पूछा कि अब तक क्या हुआ, तो देखिए पहला जो मेरे पास फीडबैक है कि कुछ एक सीटें ही फंसी हुई हैं। जैसे कि एक सीट किशनगंज को लेकर के कभी क्लू लग ही नहीं रहा है कि किधर जाएगी, क्योंकि अख्तरुल इमाम ने मेरे उम्मीद से अच्छा चुनाव लड़ा जो कि ऑल इंडियन इत्तेहाद मुसलमीन के, तो एक किशनगंज वाली सीट है।
उसी प्रकार से उसकी पड़ोसी एक सीट है कटिहार, वो लोकसभा।
किशनगंज की सीट, किशनगंज की सीट के बारे में तो शाहनवाज हुसैन ने दावा किया है कि इस बार हम जीतेंगे।
सर दावा तो चालीस चालीस सीट की हो रही है, लेकिन वास्तविकता से परे है थोड़ा चालीस सीट। किशनगंज के बारे में दावा अवश्य है, वहां वोट परसेंटेज गिरा है, और ये दावे को मैं सिरे से खारिज नहीं कर रहा। पहली बात वो इसीलिए दावे से मैं खारिज नहीं कर रहा क्योंकि अख्तरुल इमाम बहुत अच्छा चुनाव लड़ गया है। तो कांग्रेस में वहां पे मान लीजिए छह लाख मुसलमानों का वोट हर बार पोल होता है, तो इस बार तो साढ़े पांच लाख के ही आसपास वोट पोल हुआ, दस परसेंट कम हुआ। तो अब वहां प्रॉब्लम यह है कि हिंदू तो पोलराइज होता है। अब यहाँ पे तीन सवा तीन लाख या ढाई लाख भी वोट अगर वो काट ले गया है अख्तरुल इमाम, तो पिछली बार ही वो मार्जिन पच्चीस हजार की थी, किसी प्रकार से गिरते पड़ते कांग्रेस जीती थी। तो ये समस्या तो है, तो वो सीट फंसी हुई है, इसलिए येलो जोन में है। कटिहार सीट पर भी येलो जोन है क्योंकि वहां पे डेमोग्राफी कुछ ऐसी है, मुसलमानों की आबादी लगभग लगभग चालीस परसेंट के आसपास हो जाती है। हालांकि पोलिंग वहां भी मुस्लिम एरिया में कम हुई है, लेकिन फिर भी, हालांकि दुलाल चंद गोस्वामी को लोग कह रहे हैं कि यादवों का भी वोट मिला, तो एक वो सीट फंसी हुई है। बीजेपी की जो एकमात्र सीट अब तक जो वोट हुई है, जो फंसी हुई है बीजेपी के लिए, वो सीट रही है अररिया की। एक समय तो लगा था कि महाराजगंज वाली सीट, वहां से अररिया से प्रदीप जी खड़े हैं और महाराजगंज से जनार्दन सिग्रीवाल खड़े हैं, और लगा था कि जिस प्रकार से भूमिहार वोटर्स आकाश को वोट कर रहे थे महाराजगंज में, वो सीट भी फंसेगी। लेकिन खैर बहुत सारे भूमिहारों को बीजेपी मनाने में कामयाब हो गई लास्ट दो दिनों में और बच गई वो सीट। वो सीट दो लाख के ऊपर की मार्जिन से भी जीती थी, इस बार संभवतः अस्सी हजार एक लाख के मार्जिन से सिग्रीवाल जीतेंगे। वो टिकट भी गलत वितरण हुआ, वो था इस वजह से क्योंकि सिग्रीवाल मिलनसार जरूर है लेकिन काम को लेकर के नाराजगी थी। अब आते हैं सर इसके अलावा जो कोई सीट फंसी हो, मैं मोटा मोटी वैशाली एक है जिस पर बात हो रही है कि भाई बहुत फंसी हुई है सीट, और ये वास्तव में बहुत फंसी हुई है। जो मैंने बता ही दिया, किशनगंज बता दिया, पूर्णिया पूर्णिया में बिल्कुल नहीं फंसी हुई है, तो किशनगंज हो गया, कटिहार हो गया, वैशाली हो गया, टेक्निकली ये तीन सीट अभी फंसी हुई है।
सारण, सारण की क्या पोजीशन है?
असली
सारण,
सारण में राजीव प्रताप रूढ़ी निकल जाएंगे सर। हमने लास्ट टाइम जब बात किया था तो मैंने एक बात कही थी कि वहां का राजपूत बड़ा अजीबोगरीब बिहेवियर वाला है, वो कहता तो है कि हरा देंगे, लेकिन लास्ट दो दिन बाद कहता है कि जब चुनाव के बचे रहते हैं चार साल तीन सौ चौसठ दिन तिरसठ दिन राजीव प्रताप रूढ़ी रोज आते हैं।
हम्म। हम्म।
लास्ट दो दिन पहले कहता है कुछ भी हो, घी का लड्डू टेढ़ा भी हो, अपना है, हम भैया एकरे के वोट दे, रूढ़िए के वोट जाइए।
हम्म। हम्म।
एक कॉमन वहां पे भोजपुरी में टर्म है, जैसे लालू प्रसाद यादव ने एक समय कहा था ना कि गुजरलवे पीएम बनी, वही टोन में वहां के राजपूत कहते हैं कि हम रूढ़िए सांसद बनी, मतलब रूढ़ी ही जीतेगा। तो रूढ़ी को लेकर के आ, काफी आ, टशन हो गया था इनफैक्ट एक बजते बजते, और इतना राजपूत एग्रेसिव वोटिंग करने लगे कि आप देखिए कि रोहिणी यादव जिस बूथ पे गई थी वहां पे बवाल हो गया। एक नेत्री के साथ पूरा नेत्री तो माना जाएगा ना, चूंकि राजद की बिटिया है कह सकते हैं, लालू प्रसाद यादव की बिटिया तो राजद की बिटिया, और वो बार बार उस बूथ पे जा रही थी, इतनी हैवी पोलिंग हो रही थी और दोनों तरफ से टशन बना हुआ था।
हम्म। हम्म।
राज जो क्षत्रिय समाज वहां पे गया था उनके साथ कोई नेता वेता नहीं था, लेकिन इतना ये है वहां पे कि उन्होंने रोहिणी तक को गाली देना एकदम शुरू किया कि यहां से निकलिए वगैरह।
हम्म।
बवाल बढ़ गया और बवाल के बाद तो आपको पता ही है कि गोलीबारी तक हो गई, जिसमें एक यादव भी मर गया, आ, क्योंकि वो लोग भी पूरा ग्रुप बना करके हमला करने जा रहे थे। तो वहां का क्या है, राजपूत थोड़ा दबता नहीं है यादव से, इसी वजह से ये हालत है। और रोहिणी के लिए जो है उनका एरोगेंस भारी पड़ा, उनकी बयानबाजी भारी पड़ी। और राजीव प्रताप रूडी तक तो जो था वो तो था, मोदी जी को जब बोलना शुरू किया तब वहां के राजपूतों की सनक गई, खनक गई और फिर वो रिजल्ट सामने। जी
नहीं तो अभी जो छह चरणों का मतदान हुआ है, इसमें मैं थोड़ा सा ये जानना चाहूंगा स्पेसिफिक स्पेसिफिक तरीके से कि इसमें बीजेपी कितनी सीट पे लड़ रही थी और बीजेपी उनमें से कितनी गेन कर रही है, जेडीयू और एलजेपी, इन सब के बारे में अलग अलग अगर आप बता दें तो क्या पोजीशन है?
देखिए, अब अब तक एलजेपी की सभी सीटों पे चुनाव हो गया, जिसमें वैशाली सीट एलजेपी की फंसी हुई है।
हम्म। छह में से पांच पांच क्लियर है।
हाँ, पा, नहीं, पांच में से चार क्लियर है।
पांच में से चार क्लियर है, हाँ इनकी पांच।
हाँ, वैशाली लास्ट मोमेंट पर ही अभी पता नहीं चल रहा है क्योंकि भूमिहार कितना प्रतिशत मुन्ना शुक्ला के लिए टूट करके गया है और वीणा देवी के प्रति राजपूत पोलराइज था। भूमिहार इस बार लालू यादव ने एक अलग तरह का समीकरण रचा, आकाश को भी वहां पे से टिकट दे दिया जनार्दन सिग्रीवाल के अगेंस्ट में, यहां पर मुन्ना शुक्ला को, भूमिहारों को राजद टिकट नहीं देती थी सर, और ना इंडी अलायंस में से अपने अलायंस पार्टनर को भी जल्दी देने देती थी। लेकिन इस बार तीन भूमिहार खड़े हो गए। भागलपुर से अजीत शर्मा खड़े हो गए जो नेहा शर्मा के पिता हैं, वहां भी भूमिहारों ने ठीक ठाक वोटिंग की, जिस वजह से सीट काफी क्लोज हुआ, काफी क्लोज जाकर के बीजेपी वो भी निकलेगी। दो लाख सत्तर हजार का मार्जिन था, इस बार भी मार्जिन जो है साठ सत्तर अस्सी हजार का रहेगा। तो ये तो हो गई एलजेपी की।
हाँ।
जदयू की ऑलमोस्ट सारी सीटें हो गई हैं, जहानाबाद सिर्फ बाकी है, बाकी जदयू की अब कोई सीट है नहीं, क्यों
जेडीयू कितनी सीट पे लड़ रही? सोलह पे?
सोलह पे, सोलह पे। और जदयू का परफॉर्मेंस ठीक ठाक कहा जाएगा क्योंकि कटिहार फंसा हुआ है, किशनगंज फंसा हुआ है, और एक अभी अगले चरण में जहानाबाद उसकी फंसी हुई है, बाकी कोई सीट फंसी हुई
तो सोलह में से ये माने कि तेरह सीटें क्लियर है जेडीयू।
हाँ बारह तेरह पे, हाँ बारह तेरह जदयू की कोई कोई डाउट नहीं, कोई डाउट।
आज भाजपा की?
भाजपा की सर एक अररिया ऑलरेडी फंसी हुई है और भाजपा के लिए क्या है कि नेक टू नेक लड़ाई दो तीन जगह चल रही है। अब वो आखिरी मोमेंट में कितना पोलराइज होते हैं, क्योंकि चिराग पासवान की आवश्यकता सासाराम में है। उसी प्रकार से बक्सर लोकसभा सीट फंसी हुई है क्योंकि आनंद मिश्रा निर्दलीय खड़े हो गए जो कि ब्राह्मण कैंडिडेट हैं अगेंस्ट मिथिलेश तिवारी। और बलिया का इंपैक्ट जो है, जो कि नदी के, गंगा नदी के उस ठीक उस पार पड़ता है, उसका डायरेक्टली प्रभाव बक्सर पर आ रहा है। बक्सर में क्या हो रहा है कि राजपूत जो है वो टिल्ट है एकदम, बहुत सारे राजपूत लगभग 40-45 परसेंट वो सुधाकर सिंह के साथ खड़े हो गए।
मिश्रा मिश्रा तो बीजेपी से टिकट मांगने के चक्कर में नौकरी छोड़ के आए थे, इन्हें टिकट क्यों नहीं दिया बीजेपी ने?
उसी देखिए ऐसा है कि मिथिलेश तिवारी पिछले दस साल से चौ, जो चौबे जी हैं उनके साथ साथ अश्विनी चौबे जी के साथ बक्सर में कार्य भी कर रहे हैं और संघ के पुराने नेता हैं। हालांकि गोपालगंज से उनका रिलेशन है, लेकिन वो बाहरी का भी टैग लगा, लेकिन वो टिकट लेने में कामयाब हुए क्योंकि संघ का हाथ था उनके ऊपर। बीजेपी पैसे पर थोड़ी ना टिकट बीजेपी में मिलता है, बीजेपी में टिकट मिलता है कि संघ का हाथ, संघ का आशीर्वाद किसके ऊपर फाइनली गया। बिहार के संघ के मैं कई नेता को जानता हूं जिन्होंने मिथिलेश तिवा, तिवारी की वकालत की और वो बक्सर से कामयाब हो गए। और एक सभा में जा भी रहे थे तो अश्विनी चौबे को कहा था कि बाबा जुतवा एजे छोड़ के जी है, खड़ा हूं अपन एजे छोड़ के जी है। मतलब राम जी जैसे भरत जी के लिए खड़ा हूं छोड़ के गए थे, तो उन्होंने कहा कि ठीक है आप तो जा रहे हैं लेकिन खड़ा हूं यहीं छोड़ के जाइए मेरे लिए, तो मिल गया आशीर्वाद। अब बात यह है कि वहां पे बहुत सारे लोगों को लग रहा है कि भैया विकास विकास की राजनीति, मोदी जी को नहीं देख रहे, राम मंदिर को नहीं देख रहे हैं। इसमें बहुत सारे लोग राजपूत के भी नेता है। बलिया में सनातन पांडे खड़े हैं सर, कहानी सुनिए बड़ा इंटरेस्टिंग है आपके दर्शकों के लिए। अब सनातन पांडे को पिछली बार भी टिकट मिला था, लेकिन इस बार सनातन पांडे के समर्थक ब्राह्मण वो मैसेज कन्वे कर रहे हैं कि अब की बे ओइजा जौन बा मिश्रा जी के राजपूत हरावता रहे, तिवारी जी, मिथिलेश तिवारी को राजपूत हरा रहे हैं, राजपूत को ठंडा कर देना है बलिया में सनातन पांडे को हरा के। अब सनातन पांडे के बारे में थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड बताऊं। ये जनाब जो है हाथिया पढ़ने गए थे मुख्तार अंसारी के जनाजे में और कंधा भी दिया। तो मैंने आज सुबह में ट्वीट भी आपने देखा होगा उस संदर्भ में किया कि वो कैसा पंडित होगा जिसकी शिखा कटवा दी गई और वो उसको कंधा दे रहा है। बहुत बवाल भी हो रहा है उसको लेकर के कि अरे आप तो पंडित होकर के पंडितों को बोल रहे हैं। तो मैंने तो शहाबुद्दीन के भी समर्थकों को बोला कि भाई शहाबुद्दीन को भी जो अगर पंडित वोट कर रहा है तो पंडित नहीं है। पंडित का काम जाति देखना नहीं है, पंडित का काम जो है वो सनातन को देखना है, सनातन को संभालना है।
तो ये सारी चीजें प्रॉब्लमेटिक हुई थी। हालांकि अभी एक बढ़िया डेवलपमेंट हो गया बलिया और गाजीपुर के लिए। समाजवादी पार्टी के एक बड़े नेता जो है नारद राय, वो बीजेपी में आ गए, भूमियारों का अच्छा अच्छा खासा, हाँ यूपी में बड़ा अच्छा प्रभाव है, उसका प्रभाव सीधा एकदम बक्सर में भी पड़ना पड़ना तय है।
हाँ, बीजेपी में आ गए। हम्म हम्म।
तो बक्सर सम
अच्छा, मैं एक चीज एक चीज मैं और भी देख रहा हूँ कि ये जो अभी थर्टी टू सीट्स पे जहां आपके यहाँ मतदान हुआ है, उसमें अभी बीजेपी का स्टेक काफी बचता है।
जी
आने वाली आठ में से छह सीटें बीजेपी की हैं,
हाँ हाँ हाँ,
बीजेपी का काफी कुछ बचता है। तो बीजेपी की मेरे ख्याल में दस सीटों पे अभी मतदान हुआ है, दस पर या ग्यारह पे बीजेपी की।
ग्यारह पे, ग्यारह पे छह सीटें बची हुई, ग्यारह हो गई फिनिश,
हाँ, तो ग्यारह ग्यारह में से ग्यारह में से क्या हिसाब है बीजेपी का, क्या निकल के आया है सामने?
उसमें सिर्फ एक अररिया। ग्यारह में से दस तो पक्की लग रही है, ग्यारहवीं जो है अररिया फंसी हुई है प्रदीप वाली, कुमार प्रदीप वाली।
तो थोड़ा सा बात करते हैं जो आठ सीटें एक तारीख को चुनाव में जा रही हैं और बड़ी निर्णायक हैं बिहार के लिहाज से। जैसे कि नालंदा है, यहाँ से जेडीयू के कौशलेंद्र कुमार हैं और सीपीआई के कैंडिडेट हैं, सीपीआई एमएल के संदीप सौरभ।
जी जी
क्या क्या है नालंदा का समीकरण, क्या बन रहा है?
सर, जदयू का कुत्ता बिल्ली घोड़ा गधा कोई खड़ा होगा जीतेगा नालंदा से। नालंदा तो 2014 में भी देखिए सर, नालंदा नीतीश कुमार का बनाया हुआ है और बहुत ही विकास किया है नीतीश कुमार ने, उसको बहुत डेवलप किया। वहां पर रोजगार की भी कमी नहीं है। नालंदा का हर दूसरे तीसरे घर में आपको शिक्षक मिल जाएंगे, सरकारी नौकरी वाले मिल जाएंगे, वो कोई दिक्कत नहीं है। वहां पर जदयू को कोई परेशानी नहीं होगी।
पटना साहिब रविशंकर प्रसाद,
देखिए पटना साहिब कायस्थ का सीट है, वहां तो लोगों ने शत्रुघ्न सिन्हा तक को नहीं टिकने दिया जब वो हट गए थे बीजेपी से, तो वहां तो कोई चांस बनता ही बनता नहीं है। और वैसे भी मीरा कुमार के बेटे हैं वो जो चुनाव लड़ रहे हैं, उनको तो उनका कोई नाम भी पूरे पटना में नहीं।
अंशुल अंशुल अभिजीत, अंशुल अभिजीत।
जी, अंशुल अभिजीत का, अंशुल अभिजीत जो आपने अभी बोला तो आपके दर्शक भी बोलेंगे कि ये कौन है।
हम्म हम्म
मैं बता दूं मीरा कुमार जी के बेटे हैं और इनको कोई पटना में जानता भी नहीं है, तो बड़ा मुश्किल है इनके लिए।
हम्म।
और पटना साहिब सीट पर बीजेपी को हराना,
मीरा मीरा कुमार जी का बेटा जो है वो रिजर्व सीट से चुनाव क्यों नहीं लड़ रहा?
क्योंकि वो मीरा कुमार जी के हस्बैंड जो है वो उनकी जाति के नहीं है ना, तो बेटा कैसे उस जाति में जाएगा।
अच्छा अच्छा अच्छा, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। और फिर पाटलिपुत्र वाली सीट पे तो फिर वही चाचा भतीजी
घमा घमासान है, घमासान है गुरुजी, एकदम जबरदस्त चुनाव हो रहा है।
हैं।
देखिए पिछले तीन दिन में, चूंकि मैं पाटलिपुत्र में बैठ के भी रिकॉर्ड कर रहा हूं, पिछले तीन दिन में चिराग पासवान, जीतन राम मांझी सब कोई यहीं पे डेरा डाले हुए हैं।
हम्म।
भाई कुछ भी हो, रामकृपाल यादव को हारने नहीं देना है। और पूरा कल
रामकृपाल यादव को हारने नहीं देना या फिर मीसा भारती को जीतने नहीं देना?
आप दोनों को, दोनों कह सकते हैं, मीसा भारती को जीतने नहीं देना, वो तो राजद वालों की कहानी बाद में बताऊंगा। एनडीए में एक श्योर कर रहा है कि रामकृपाल यादव ना हारे। तो रामकृपाल यादव के फेवर में जो चीजें गई हैं, उनका बेटा अभिमन्यु पिछले तीन साल से बहुत एक्टिव रहा है। ये पूरा गंगा का जो बेल्ट है जो मनेर तक जाता है, उधर अभिमन्यु भैया काफी पॉपुलर हैं। जैसे मुन्ना भैया मिर्जापुर के पॉपुलर थे, वैसे अभिमन्यु भैया पॉपुलर हैं। मुन्ना भैया बुरे कारणों से पॉपुलर थे, अभिमन्यु भैया अच्छे कारणों से पॉपुलर हैं। बर्थडे में जाना, शादी में जाना, जीना मरना साथ साथ हर चीज काम करते हैं, तो व्यक्तिगत सा रिलेशन है। लालू यादव ने गलती की कि मीसा भारती को टिकट दिया। अगर मीसा भारती की जगह किसी और को दिया होता तो संभवतः ज्यादा अच्छा फाइट होता।
क्या तेज प्रताप को, तेज प्रताप को देना चाहिए था?
मीसा भारती <laughs>
<laughs> यार सब तो चुनाव लड़ ही रहे हैं, रोहिणी भी लड़ रही है, ये मीसा भी लड़ रही है, वो ऑलरेडी दो तो दोनों एमएलए हैं, किसे देते हो?
देखिए, हम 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 तेजू भैया के बारे में
और बचे बचा ही कौन है? राबड़ी देवी को दे, दे देना चाहिए था, किसे देना चाहिए?
नहीं, परिवार से नहीं देते, मेरे कहने का मतलब परिवार से नहीं देते,
अच्छा अच्छा, कैडर को देते।
हाँ कैडर को देते। तो कैडर में कुछ लोग हैं जिनका मैं नाम नहीं लूंगा, वो बड़े आ, कसम खाए हुए हैं कि मेक श्योर करो कि ये हार जाए। तीसरी बार हारेगी तो परिवार से संभवतः कोई चुनाव नहीं लड़ेगा और तब जाके कैडर को मौका मिलेगा। तो एक वो यहाँ पे 20 से 30 परसेंट यादव कट रहे हैं।
लेकिन ये मेरे समझ में नहीं आया कि मीसा भारती को चुनाव लड़ाने के पीछे लालू प्रसाद यादव की सोच क्या है। वो ऑलरेडी राज्यसभा में है और अगर आप लोकसभा का चुनाव लड़ते हैं तो आपको राज्यसभा की सीट छोड़नी पड़ेगी, और राज्यसभा की सीट छोड़ेंगे तो वो गठबंधन जेडीयू और बीजेपी एनडीए के पास चली जाएगी एक सीट, जैसी ही वैकेंट होगी।
<laughs>
हाँ, ये समझ में नहीं आया मुझे कि क्या समीकरण इसके पीछे है।
ये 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 सब देखिए क्या होता है ना कि वो सीट पाटलिपुत्र की किसी कैडर को देना नहीं चाहते था लालू यादव। वो परिवार से बाहर कोई चीज जाने नहीं देना चाहते, परिवार का कंट्रोल कई जगहों पे वो चाहते हैं कि बना रहे, और पाटलिपुत्र सीट वही सीट है। और प्लस रामकृपाल यादव को हराने की ललक मीसा भारती में इतनी ज्यादा हो गई है, वो व्यक्तिगत वाला जो खुन्नस है, वो सारी चीजें जो है इंपैक्ट कर रही है। तो लालू यादव जी का भी कुनबा जो है फोकस है यहीं पे।
मीसा भारती 2014 में भी लड़ी थी पाटलिपुत्र से,
हाँ, वहीं से तो कहानी में ट्विस्ट है ना।
तो राम राम कृपाल तो उनके सामने दो, 2014 में तो नहीं थे, 19 में ही तो आए।
नहीं नहीं, 2014 में ही थे वो, उन्होंने 2014 में ही तो बीजेपी को ज्वाइन किया था ना।
चौदह, अच्छा चौदह में भी थे। अच्छा अच्छा, तभी से अलगाव शुरू हुआ था 2014 से ही। हम्म हम्म हम्म।
जी।
लेकिन ये मीसा भारती ने स्टेज बड़ा हल्का बनवाया, राहुल गांधी गिर गए होते वहां पर।
<laughs>
<laughs>
बदला था कि हमारे भाई की कमर में दर्द हो रहा है और आप चुनाव प्रचार प्रसार करने नहीं आ रहे हैं।
ये तो राहुल गांधी की जो है स्पाइन की प्रॉब्लम हो जाती, कुछ अगर गिर गए होते हो तो मीसा नहीं संभाल लिया उन्हें।
चलिए देर है। <laughs> हाँ बात सही है। तो चलिए जय जो है सो है। मुझे इस सीट पर अभी जो है 65 या यूं कहिए 70 परसेंट ये सीट रामकृपाल की तरफ झुकी हुई ज्यादा नजर आ रही है और 30 परसेंट मीसा भारती की तरफ लग रही है। लेकिन वोटिंग कैसा होता है उसके ऊपर भी बहुत देखना होगा।
आरा के बारे में क्या है? आर के सिंह, सुदामा प्रसाद,
तो कोई कोई टक्कर नहीं है, जीत जाएंगे आर के समाज। थोड़े बहुत वैश्य समाज के लोग नाराज हैं क्योंकि कुछ दिन पहले राधाचरण सेठ जो कि जदयू के <laughs> एमएलसी थे वो ईडी के इसमें फंसे पड़े हैं, तो कुछ वैश्य समाज के लोग नाराज हैं, लेकिन फिर भी आर के सिंह तो आर के सिंह है, विकास पुरुष है, वो जीत जाएंगे और राजपूत बहुल जगह है।
बक्सर के बारे में तो आपने चर्चा की। सासाराम का क्या लग रहा है आपको? शिवेश शिवेश राम,
शिवेश राम, शिवेश राम पूर्व विधायक रहे हैं अगियाओं के।
कांग्रेस के मनोज कुमार,
जी जी
कांग्रेस के मनोज कुमार हैं कोई उनके सामने।
हाँ, मनो, मनोज कुमार राम है। मनोज कुमार राव जो है कुदरा एक जगह पड़ती है सासाराम में, वहीं के है। और शिवेश राम जो है वो आरा जिला के विधानसभा क्षेत्र अगियाओं के पूर्व विधायक रहे हैं, लेकिन संघ से इनका जुड़ाव काफी दिनों से रहा है। इनके पिता अफसर रहे हैं, आईएएस अफसर रहे हैं, तो उनका वेटेज ज्यादा था। ये सीट शिवेश राम की जगह अगर ललन पासवान को दी गई होती, इसलिए मैंने कहा पुअर कैंडिडेट सिलेक्शन, तो इसमें कोई इफ और बट नहीं रहता, आराम से डेढ़ लाख की मार्जिन से जीत जाते। अब शिवेश राम के आने के वजह से जो था कि उनके खास वोट बैंक में बंटवारा हो, जो कि आप जिसे जाटव कहते हैं पूर्, पूर्वी उत्तर प्रदेश प्रदेश में, वो यहाँ पर वो तबका है। यहाँ पर बीएसपी भी चुनाव लड़ रही है और वहां से भी राम ही लड़ रहे हैं। बीएसपी का भी इतना होल्ड रहता है, आप देखेंगे सासाराम लोकसभा सभा क्षेत्र काफी बड़ा है, तो आपने सुना होगा देखा होगा कि रोहतास और कैमूर से अकेले विधायक बना के लेके जाती, तो कोई बहुत ये नहीं है, बीएसपी का भी ठीक ठाक वोट है। अब प्रश्न ये है यहाँ
उपेंद्र उपेंद्र कुशवाहा की क्या स्थिति है काराकाट में?
बहुत दर्दनाक, बहुत बुरी।
अच्छा,
मोदी जी चले गए, राजनाथ सिंह चले गए, योगी जी चले गए, सब कुछ हो रहा है।
तो क्या यहाँ क्या उसको मतलब उपेंद्र कुशवाहा का मुकाबला जो है पवन सिंह से हो रहा है?
उपेंद्र कुशवाहा मुकाबले में है नहीं सर टेक्निकली
अच्छा,
अभी तक, मतलब मोदी जी के रैली के पहले तक तो नहीं थे।
ये उपेंद्र उपेंद्र कुशवाहा तो बीजेपी के सिंबल पे लड़ रहे हैं, किसके सिंबल पे लड़ रहे हैं?
नहीं, अपने सिंबल पे लड़ रहे हैं, उनका सिंबल है सिलेंडर छाप। मैंने ग्राउंड रिपोर्टिंग उसकी की थी विक्रमगंज वाली, वो मैंने डाली भी थी। आ, क्या है ना सर कि बीजेपी का वोटर तो है, लेकिन बीजेपी का वोटर उपेंद्र कुशवाहा और पवन सिंह में बट गया।
अच्छा।
अब जो 30 के नीचे का युवा तबका है वो पवन सिंह जिंदाबाद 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 लगा रहा है। उसी में एक जगह है डालमिया नगर, वहां पर 2000 घर है जो डालमिया के बनाए हुए कॉलोनी में पिछले 40 साल से रह रही है। डालमिया की फैक्ट्री बिक गई, डालमिया ही यहां से चली गई। अब फैक्ट्री बिकी थी रेलवे को, रेलवे खाली करा रही है, वहां पर भूमाफिया और दूसरे दूसरे लोग खाली कराने का ये चल रहे थे, कोर्ट केस चल रहा है। अब 40 साल से रह रहे लोगों ने कहा कि भैया हम खरीद लेते हैं इसको, हम लोग 40 साल से रहे, हमें घर से निष्कासित क्यों कर रहे हो। 11 तारीख को सुप्रीम कोर्ट ने हालांकि स्टे भी दे दिया, उसको खारिज भी किया, लेकिन उसके पहले 8 तारीख से ही ये लोग खाली कराने लगे थे। उसका भी एक एंगर है सर, मैं मई की बात कर रहा हूं, तो एक वो है। और आते ही पवन सिंह ने कहा कि हम सबसे पहले डालमिया के नगर के लोगों के लिए, तो वहां पे क्या
तो फिर यहाँ मुकाबला किस किस के बीच में है? आपने कहा कि उपेंद्र कुशवाहा फाइट में नहीं है, पवन सिंह तो इंडिपेंडेंट लड़ रहे हैं।
देखिए, नहीं नहीं मैंने नहीं नहीं मैंने ये नहीं कहा कि फाइट में नहीं है, यहाँ पे त्रिकोणीय फाइट है।
हम्म।
देखिए उपेंद्र कुशवाहा को अपनी कम्युनिटी का अगर पूरा वोट मिल जाता तब तो उपेंद्र कुशवाहा का पलड़ा भारी हो सकता, लेकिन जो माले से खड़े हैं ना, वो राजा राम कुशवाहा उनका पूरा नाम है। अब कुशवाहा वोट जो है वो वेट एंड वॉच कर रहा है, और कुशवाहा वोट ने इस बार पूरे बिहार में टैक्टिकल वोटिंग की है सर, पूरे बिहार में।
अच्छा,
शांभवी के भी, वो तो समस्तीपुर में बढ़िया हो गया, और यहां पर भी जो इसकी सीट थी सर, कभी कभी नाम मैं भूल जाता हूं अपने लोकसभा के वजह से नहीं, वो इतना हौच पौच हो गया है चालीस पचास तीन सौ सीटों को कवर करते करते। जमुई सीट जो हाँ अरुण भारती लड़ रहे थे, वहां पर भी टैक्टिकल वोटिंग हुई है।
जमुई,
कई जगह कुशवाहा समुदाय के लोगों ने टैक्टिकल वोटिंग की है इस बार। तो खैर शांभवी भी अपना सीट समस्तीपुर से निकाल लेगी। तो आप देखिए नवादा सीट पर भी कुशवाहा खड़े थे आरजेडी से, वहां भी टैक्टिकल वोटिंग हुई है। औरंगाबाद लोकसभा में भी कुशवाहा समुदाय ने टैक्टिकल वोटिंग की है। इस बार वो देख रहा है कि पहले इन दोनों के में विनिंग पोजीशन पर कौन है। हालांकि कुशवाहा, उपेंद्र कुशवाहा कुशवाहा के बड़े नेता हैं, लेकिन वो इस बार देख नहीं रहा है, वो कह रहा है हम हराएंगे, क्योंकि मंत्री रहते हुए भी कुछ काम नहीं किए थे, बड़े एरोगेंट है। मैसेजिंग जो है उपेंद्र कुशवाहा को लेकर के खराब हुआ, तो इसका परिणाम जो है, इसका एक एंटी इनकम्बेंसी है। हालांकि मोदी, योगी, पूरी बीजेपी इस
थोड़ा सा मुझे भी लगता है कि उपेंद्र कुशवाहा ने जो पिछले चार पांच साल में अल्टा पलटी की, कभी इधर चले गए कभी उधर चले गए, फिर वापस आ गए, अपनी पार्टी बना ली, फिर दोबारा आ गए, मुझे लगता है थोड़ी सी क्रेडिबिलिटी भी कम हुई है उपेंद्र कुशवाहा की।
जी, उसी की वजह से। अब वहां पर क्या है कि पासवान जी का भी रोड शो होने वाला है। चिराग पासवान इस वक्त जिसको कहते हैं ना हॉट केक की तरह बिक रहे हैं, वो सासाराम भी जा रहे हैं, वो पाटलिपुत्र भी जा रहे हैं, उनको जहानाबाद भी बुलाया जा रहा है। तो कह रहे हैं मेरा तो चुनाव समाप्त हो गया लेकिन मैं फिर भी मुझे चैन नहीं मिल रहा। मैंने बोला कोई बात नहीं, चार तारीख के बाद चैन से सोना, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन क्या है कि परिश्रम है, एनडीए हर सीट पर फोकस बड़ा अच्छा कर रही है। उपेंद्र कुशवाहा की सीट को जो एंटी इनकम्बेंसी है वो कम किया जा रहा है, कहा जा रहा है मोदी को देखो, पवन सिंह को मत देखो। उसी प्रकार से अब आप देखेंगे कि जो जहानाबाद फंसी हुई थी क्योंकि वहां पे अरुण कुमार खड़े हो गए।
हाँ, जहानाबाद का मैं आ रहा था, चंद्रवंशी और सुरेंद्र यादव,
ये तो दो नाम है, लेकिन दो नाम और हैं, इनफैक्ट तीन नाम है। एक यादव जी खड़े हो गए हैं जिनको बाहर मुन्नी यादव जो कि सपोर्ट मिल रहा है ऑल इंडियन इत्तेहाद मुसलमीन से, और एक निर्दलीय फैक्टर नहीं, दो निर्दलीय फैक्टर भूमिहार से खड़े हो गए हैं। एक तो डॉक्टर अरुण कुमार खड़े हो गए हैं बीएसपी से, और आशुतोष खड़ा है जो अपने आप को स्वयं शंभू भूमिहारों का नेता कहता है, जिसने इस भूमिहार की राजनीति को बड़ा एक अस्तित्व के संकट में ला दिया है अपने स्वार्थ में, क्योंकि एक नया नारा गढ़ा जा रहा है, पहले कुल उसके बाद फूल। कुल मतलब जो होता है ना कुल गोत्र, वो वाला कुल। तो इस प्रकार से ये सारी चीजें चल रही है। और वहां पर अगर चालीस हजार के ऊपर भूमिहार का वोट डेंट होता है तो चंद्रवंशी बहुत मुसीबत है सर, बहुत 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 मुसीबत।
तो ये इस इन आठ सीट इन आठ सीटों में तो कई चैलेंजिंग सीटें बता दी आपने।
और फिर वो है तो वास्तविकता है तो है सर, सारी चैलेंजिंग है सारी।
हम्म।
मतलब अगर टेक्निकली आप देखें पाटलिपुत्र को, और क्योंकि वो भी सेवेंटी परसेंट के आसपास है, और आप देख लीजिए पट,
पटना साहिब पटना साहिब मुझे लगता है कि आपने क्लियर बताई है।
हाँ वो क्लीन है, वो क्लीन है, वो क्लीन है।
अच्छा, इस मैं फिर ये भी एक चीज भी देख रहा हूँ, जहां पर कांग्रेस के प्रत्याशी सामने हैं एनडीए के, वहां एनडीए का काम आसानी से हो जा रहा है।
नालंदा क्लीन है जी।
जहां आरजेडी का कैंडिडेट आ गया वहां वहां चुनाव फंस रहा है। ऐसा ही यूपी में भी है।
जी।
कांग्रेस जहां पे है वहां वहां एनडीए का काम आसानी से हो रहा है, जहां सपा का कैंडिडेट है या बसपा का बढ़िया कैंडिडेट है वहां चुनाव बढ़िया हो रहा है।
<laughs> हम्म हम्म। नहीं, कांग्रेस ने प्रयास भी ज्यादा नहीं किए सर। बिहार में कितनी रैलियां की राहुल गांधी ने, खुद अपने कैंडिडेट्स के लिए कहां खड़े हुए? वो कटिहार में तारिक अनवर के लिए नहीं खड़े हुए। हार जीत अलग बात है, वो लेकिन वो खड़े नहीं हुए। I believe कि गिरते पड़ते भी एनडीए चौंतीस के आसपास का समीकरण बन रहा है, विच इज नॉट बैड. ठीक है, तीन टाइम का ये है।
2014 के ही इसको रिपीट करें, कोई दिक्कत
मैं थोड़ा सा एक बात अभी चलते चलते करना चाहूंगा तेजस्वी यादव के बारे में। अभी मैं टीवी पे एक डिबेट देख रहा था, टीवी पे नहीं वो लल्लन टॉप पे एक डिबेट चल रही थी, उसमें हिमांशु मिश्रा थे, यशवंत देशमुख और राजदीप सरदेसाई। तो उसमें हर पत्रकार जो था या जो भी उसमें एनालिस्ट थे, उनसे पांच पांच ऐसे लोगों के बारे में बताने के लिए कहा गया था जो आउटस्टैंडिंग उन्हें नजर आए इस बार चुनाव की कवरेज के दौरान। तो ज्यादातर लोगों मैंने देखा सब लोग तेजस्वी यादव का बड़ा नाम ले रहे थे कि तेजस्वी यादव के पास बड़ी थॉट्स की क्लियरिटी है, हर मुद्दे को लेके बढ़िया बोलते हैं, उनकी कमर में दर्द है, बेल्ट लगा के प्रचार कर रहे हैं। तो ये थोड़ा सा ओ, मैंने तो उनका एक इंटरव्यू सुना, पता नहीं news 18 पे या कौन से चैनल पे, टाइम्स नाउ पे कहीं उनका इंटरव्यू आ रहा था। मुझे तो उनकी बातों में कोई मैच्योरिटी नजर नहीं आई, मैं बिल्कुल फ्रैंकली कह रहा हूं। और ज्ञान का उन्हें नितांत अभाव है। हमारे संविधान के बारे में, आरक्षण के बारे में जो उनके पास जानकारी है वो बहुत कम है। लेकिन फिर भी पता नहीं मीडिया का एक सेक्शन तेजस्वी यादव को मतलब इतना क्यों प्रमोट कर रहा है, और क्या इसकी वजह यह है कि भाई अब और कोई बचा ही नहीं है, लालू जी तो रिटायर हो गए हैं तो ले दे के तेजस्वी ही बचता है।
नहीं। नहीं, इनके लिए तो लालू यादव भी सुप्रीम थे, सुपर हीरो थे। आप तो, आपने तो उस दौर में पत्रकारिता की है सर, जब लालू यादव रेल मंत्री थे तो कैसे ट्रीट किए जाते थे, सारे गामा पा जैसे स्टेज पे वो जज के रूप में बुला लिए जाते थे। बट ठीक है, तेजस्वी यादव के बारे में आपका रीडिंग हंड्रेड परसेंट सही है। अब नाइन्थ देखिए सर, कॉलेज जाना बहुत आवश्यक है।
हम्म।
कॉलेज सिर्फ पढ़ाई के लिए हम लोग नहीं जाते हैं ग्रेजुएशन के कॉलेज में। देखिए मैं इसको बहुत सीरियसली बोल रहा हूं, आप दुनिया को एक्सप्लोर करते हैं।
हाँ।
नाइन्थ तक तो गए ही हैं, कितना समझेंगे दुनिया को। राजनीतिक गुरुओं ने जो सिखाया पढ़ाया, देखिए सर एक कहानी सुनाता हूं, बुरा मत मानिए। एक तोता था, बड़ा गाली देता, उसको समझ कम थी, तो पंडित जी के पास वो मालिक ले गया और उसने बोला कि ये गाली देता है बहुत। बोला कोई बात नहीं, दो महीने छोड़ के जाओ। दो महीने बाद आया, बोला ठीक हो गया? बोला हाँ। तो बोला क्या ठीक हो गया? बोला पहला टांग उठाओगे तो रामचरितमानस बोलेगा, दूसरा टांग उठाओगे तो पूरी महाभारत बोलेगा। तो आदमी ने कहा दोनों टांग उठाओगे तो? तोता बोला अरे साला गिर नहीं जाएंगे। तो वही स्थिति है कि रटा के सब कुछ बोल दिया गया, लेकिन जैसे ही हार्ड क्वेश्चन आता है तो तेजस्वी के मुंह से निकल जाता है, अबे गिर नहीं जाएंगे।
<laughs>
तो वो स्थिति है। कुल मिला के जो एक मैच्योरिटी दिखाने का प्रयास हो रहा है, नो डाउट मेहनती है, क्योंकि 200 रैलियां की हैं सर,
एक तरफ अमित शाह जैसे हैवीवेट, मोदी जी, चिराग पासवान, नीतीश कुमार, उपेंद्र कुशवाहा, जीतन राम मांझी और सम्राट चौधरी, विजय चौधरी, ये सब का फौज, राजनाथ सिंह, उस पे योगी आदित्यनाथ और एक तेजस्वी। तो कनेक्ट जितना हो सकता था 40 लोकसभा सीट में 200 रैलियां मामूली बात भी नहीं है, विच इज गुड. और इसी के वजह से वो बीजेपी एनडीए जो है उन 40 से वो ट्रैक भी कर पा रहे 33-34 तक। तो तेजस्वी ने अच्छा चुनाव लड़ा है, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन मैच्योरिटी नहीं है, थॉट क्लियर, हाँ उन लोगों ने ठीक बोला, थॉट क्लियर है कि भैया जाति में हिंदू भारत को बांटना है, हर जगह आरक्षण की बात करनी है, यही तो थॉट लालू प्रसाद यादव का है। तो लेफ्ट पांव उठाया तो समाजवाद की बात करेंगे, राइट पांव उठाया तो डेमोक्रेसी की बात करेंगे, बचाओ की। यही तो पूरा हिंदुस्तान भी इनका वो इकोसिस्टम बात कर रहा है, वही बात है। लेकिन दोनों टांग उठाएंगे तो क्या होगा,
दोनों टांग उठाएंगे तो गिर पड़ेंगे, यही हो रहा है और क्या।
बस वही बात है।
तो क्लियर हुआ काफी, और जो मैं आपके आकलन से जज कर पाया हूं कि इस बार बीजेपी जो है लगभग अपनी सभी सीटें रिटेन कर लेगी, दो तीन सीटें कम बैठती हैं। jdu भी एक दो सीटों पर कमजोर बैठता है, एलजेपी की एक सीट आपने बताया कि फंसी हुई है, और ओवरऑल 34 के आसपास सीटें अभी एनडीए को आप दे रहे हैं, जो पिछली बार 39 थी, एक सीट कम थी पूरा पूरे में से।
जी जी
और कैंपेन अभी चल ही रहा है और अंतिम दौर में है। तो ठीक है, अगली जो चर्चा होगी हमारी वो देखते हैं कि अब तो एक चर, एक राउंड हम करेंगे एक तारीख से और चार के बीच में, एग्जिट पोल आने के बाद भी एक राउंड करेंगे और उसमें कोशिश करेंगे कि बिहार की सीटों के बारे में विश्लेषण किया जाए और भी चर्चा की जाए।
हाँ। बिल्कुल करेंगे
तो हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद अभिषेक जी, और आप अपनी शानदार रिपोर्टिंग का सिलसिला इसी प्रकार जारी रखिए।
जी।
शुभकामनाएं आपको।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, प्रणाम सर, आपके सभी दर्शकों को प्रणाम।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।